नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको तुलसी से जुड़ी हुई जानकारियाँ देंगे, कैसे हम तुलसी को ज़्यादा घना कर सकते हैं और श्यामा तुलसी और रामा तुलसी उन दोनों में डिफरेंस कैसे होता है और उससे क्या-क्या लाभ हो सकते हैं, कैसे इस तरह इसको रखना चाहिए। ये देखिए, तुलसी को अगर आपको घना करना है तो इस तरह से जो इसकी मंजरी होती है उसको हमेशा हमको हटाते रहना चाहिए। अगर हम हटाते रहेंगे तो वो घनी भी होती रहेगी और सूखेगी भी नहीं, वरना वो मंजरी होती है तो सूखती रहती है। ये देखिए, और इसमें जो ये वाली तुलसी है मेरी, ये श्यामा तुलसी ही है, ज़्यादातर ये वाली श्यामा तुलसी है। जो इसकी जो टहनी होती है, इसकी डंडी देखो आप, पर्पल कलर की होती है बिल्कुल, और इसकी पत्तियाँ स्टार्टिंग में थोड़ी ग्रीन होती हैं, फिर डार्क हो जाती हैं। ये देखो बिल्कुल पर्पल कलर जैसी होती हैं कुछ कुछ इसकी पत्तियाँ, और इसकी जो देखो पर्पल शेप में आती हैं, और इनका जो फूल होता है वो भी पर्पल ही आता है। तो ये तो है श्यामा तुलसी, और इसके अंदर आयुर्वेदिक जो गुण होते हैं वो ज़्यादा होते हैं। और ये देखो, ये मेरी ग्रीन वाली तुलसी जो होती है, ये देखो इसकी जो टहनी होती है वो भी ग्रीन होती है। तो ये है रामा तुलसी, और इसकी पत्तियाँ भी बिल्कुल ग्रीन होती हैं। दोनों ही तुलसी फ़ायदेमंद हैं, लेकिन जो श्यामा तुलसी है उसके अंदर अरोमा ज़्यादा होता है, आयुर्वेदिक गुण ज़्यादा होते हैं, जो हम कफ में और जितनी भी चीज़ें हैं उनमें काम में लेते हैं। बच्चों के लिए भी याददाश्त बढ़ाने में बहुत सहायक है ये। ये देखिए, और ये वाली मेरी श्यामा तुलसी है, इसका कलर डार्क है, पर्पल कलर टाइप है ये। तुलसी के लिए ये है, तुलसी के आसपास साफ़ सफाई रहनी चाहिए तो वो अच्छे से उगती है। मेरी काफ़ी तुलसियाँ उगी हुई हैं, अपने आप उग जाती हैं। ये देखो इसका ये कलर, कलर पर्पल है, और मैं इनको हटाती नहीं हूँ, जितनी बार भी उग जाएं कहीं ना कहीं छोटे-छोटे प्लांट्स में कैसे भी इनको लगाती जाती हूँ। तुलसी में आप रोज़ जल चढ़ाइए, उससे आपको बहुत, जैसे कहते हैं, गौदान के बराबर लाभ होता है। और ये देखो इसकी पर्पल कलर की डंडी है, और ये पहले ग्रीन आती है। ये मेरा देखो, मैंने आज आपको ये दिखा दिया है, ये गुड़हल खिला हुआ है। अब ये, ये वाला भी ये श्यामा तुलसी, अब देखो ये वाली तुलसी कैसी हो रही है, क्योंकि इसकी मैंने मंजरी नहीं हटाई है तो थोड़ा-थोड़ा हल्की सूखी जैसे हो जाती है। इसीलिए आपको अगर इसकी, ये देखो तुलसियाँ मेरी काफ़ी हो रही हैं, इसके अंदर भी है, खूब तुलसी है। बस इनको नॉर्थ ईस्ट में आप रखेंगे तो बहुत ही आपके लिए नेगेटिव एनर्जी जो है वो चली जाती है, पॉजिटिव एनर्जी रहती है। और इसका बहुत फ़ायदा है अगर आप चाय में डाल के इसे पियो तुलसी के।